नमस्कार किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। प्रस्तुत है आज Dragon फ्रूट में fungus और दूसरी बीमारियों के बारे में तीसरी वीडियो, और ये है इसका अंतिम भाग। अगर आप Dragon फ्रूट की खेती करते हैं या करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए इसे अंत तक अवश्य देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं तीन व्यक्तियों का आभार व्यक्त करना चाहूँगा। सबसे पहले हैं हमारे चेयरमैन यूनिटी ऑफ मैन के Kirpal sagar के करमजीत सिंह जी। दूसरे हैं तुषार भाई पटेल। तुषार पटेल जी मेघधनुष बायो फर्टिलाइज़र के संस्थापक हैं और अहमदाबाद में हैं, ये माइक्रोबायोलॉजिस्ट हैं। तीसरे हैं अनिल चोपड़ा जी। अनिल चोपड़ा जी सूरत के पास एक गांव है, वहां के रहने वाले हैं और इस पर वो Dragon फ्रूट पर गुजरात में कंसल्टेंसी भी देते हैं। उन्हें हमने अपने फार्म पर बुलाया था। मैंने अपनी पहली वीडियो में बताया था कि हमने अपने इस फार्म से और दूसरे फार्म से Dragon फ्रूट में जहां-जहां हमें fungus की समस्या लग रही थी वहां से हमने कुल आठ सैंपल इकट्ठे किए थे। सात सैंपल थे इस पौधे के तने के और आठवां सैंपल था पौधे की जड़ों का। इन आठ सैंपल को हमने अहमदाबाद भेजा तुषार भाई के पास में और उनसे कहा कि ये पता करें कि इनमें कौन-कौन सी fungus है या बैक्टीरिया। इन सभी प्लेट में छः दिन बाद अर्थात 16 फरवरी 2024 को fungus और बैक्टीरिया विकसित हो गए, जिनका हमने विश्लेषण किया और ये कुल आठ सैंपल थे। सभी सैंपल को हमने एक से लेकर आठ नंबर दिए थे, जिससे हमें बाद में यह पहचान करने में आसानी हो सके कि किस सैंपल से कौन सी fungus मिली और हम इसकी क्या दवाई प्रयोग करेंगे। जो हमने आठ सैंपल लिए थे, जब छः दिन बाद उनका विश्लेषण किया तो हमें इस प्रकार के परिणाम मिले। इनके परिणामों को हमने दो भागों में विभाजित किया। पहला fungus के कौन-कौन सी fungus थी और दूसरा बैक्टीरिया के वो कौन सा बैक्टीरिया था जो हमें मिला। जो हमें fungus मिली उसमें चार fungus मिली हमारे को। पहली थी Fusarium, दूसरी थी Alternaria, तीसरी थी Botryoshaeri और चौथी थी Colletotrichum, जिसे हम एंथ्राक्रोनोज भी कहते हैं। जो बैक्टीरिया है वो केवल एक ही प्रकार का बैक्टीरिया मिला हमारे को और उसका नाम है Xanthomonas.
इस प्रकार कह सकते हैं कि हमें जो हमारे आठ सैंपल थे उनमें से एक सैंपल में हमें कोई भी बैक्टीरिया या fungus नहीं मिली और बाकी सब में हमें चार fungus मिली और एक बैक्टीरिया मिला। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि सैंपल एक, पाँच और आठ में हमें केवल एक ही fungus या बैक्टीरिया मिला, कि सैंपल दो में हमें दो fungus मिली और एक बैक्टीरिया मिला। इसी प्रकार सैंपल तीन में हमें केवल दो fungus मिली और सैंपल चार में हमें एक fungus और एक बैक्टीरिया मिला। सैंपल छः में हमें कोई भी पैथोजेनिक fungus या बैक्टीरिया नहीं मिला और सैंपल सात में हमें दो fungus मिली। जो सैंपल आठ है वो रूट का सैंपल था, उसमें हमें एक ही बैक्टीरिया मिला जिसका नाम है Xanthomonas. इस प्रकार हम इस परिणाम पर पहुंचे कि जितने भी सैंपल हमारे यहाँ इकट्ठे किए गए उनमें हमें चार fungus और एक बैक्टीरिया मिला। हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि कौन सी fungus के लिए कौन सी दवाई का हमें प्रयोग करना है। हमने दवाइयों के नाम नहीं बताए, हमने उनका केमिकल कंपोजिशन बताया। किस fungus या बैक्टीरिया के लिए कौन सा केमिकल कंपोजिशन काम करता है। एक ही केमिकल कंपोजिशन को अलग-अलग कंपनियां अलग-अलग नाम से बनाती हैं, ये आप सबको पता है कि जो हमें fungus और बैक्टीरिया मिले हैं इनकी रासायनिक रोकथाम के लिए हमें कौन-कौन सी दवाइयों का प्रयोग करना होगा। आप सब ये जानते हैं कि एक ही केमिकल कंपोजिशन की दवाई विभिन्न कंपनियां अलग-अलग नाम से बनाती हैं। जो केमिकल कंपोजिशन इन बीमारियों को कंट्रोल करने के चाहिए वो इस प्रकार है। जो हमारी Fusarium fungus मिली, इसके लिए जो दवाइयाँ चाहिए उनमें से पहली है एजोक्सी स्ट्रोबिन, दूसरी है थायोफिनेट मिथाइल, तीसरी है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड जिसे आप सीओसी के नाम से भी जानते हैं, और जो चौथी है वह है कार्बनडीन प्लस मैनकोजब का कंपोजिशन। इनमें से कई दवाई को आप पहले भी प्रयोग करते आए होंगे। जो दूसरी fungus है Alternaria, उसके लिए जो पहली दवाई है वह है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, जो दूसरी है वह है टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर, जो तीसरी है वो है थायोफिनेट मिथाइल और जो चौथी है वो है डाईफेनाकोनाजोल। ये चार में से कोई भी दवाई आप प्रयोग कर सकते हैं। किस प्रकार करना है इस पर भी हम चर्चा करेंगे। जो तीसरी fungus है Botryoshaeri, उसके लिए निम्न दवाइयाँ काम करेंगी। पहली है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, दूसरी है एजोक्सोस्ट्रोबिन, तीसरी है थायोफिनेट मिथाइल और चौथी है प्रोपिकोनाजोल। जो चौथी fungus हमें मिली Colletotrichum, उसके लिए जो केमिकल कंपोजिशन है वह है कार्बनडीज प्लस मैनकोजब का, एजोक्सी स्ट्रोबिन प्लस डाईफेनाकोनाजोल का, जिसकी की बाजार में एमिस्टार टॉप के नाम से सिजेंटा की बहुत अच्छी दवाई आती है, लेकिन मैं इसके बजाय कोई दूसरी दवाई प्रयोग करता हूं जिसका नाम है एजोटॉप। तीसरी है पायराक्लोरोस्ट्रोबिन प्लस फ्लूक्सा पायरोक्साइड। ये तीन दवाइयाँ इस चौथी fungus में काम करती हैं। इन सभी दवाइयों को अगर आप प्रयोग करना चाहते हैं तो हमने आपकी सुविधा के लिए तीन भागों में बांटा है। पहले भाग में आती हैं एक ही प्रकार की दवाइयाँ, जैसे थायोफिनाइट मिथाइल है, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड है और कार्बनडीज प्लस मैनकोजब है। इन्हें हमने ग्रुप एक में रखा है। जो ग्रुप दो की दवाइयाँ हैं वह azoxystrobin, tebuconazole plus sulphur, difenoconazole और चौथी है एजोक्सी स्ट्रोबिन प्लस डाइफेनाकोनाजोल। तीसरे ग्रुप में हमने केवल दो दवाइयाँ रखी हैं, वह है पायरोक्लोस्ट्रोबिन और पायरोक्लोस्ट्रोबिन प्लस फ्लुक्सा प्रायोक्साइड का कॉम्बिनेशन। आप इन सब दवाइयों को किस प्रकार प्रयोग करोगे, ये सब रासायनिक दवाई है, इसमें दो मुख्य बातें होंगी। पहली बात यह है कि जो किसान भाई अगर अपने फार्म का निरीक्षण जल्दी जल्दी करते हैं और ये पता कर लेते हैं कि मेरे पौधे में कोई fungus आई हुई है या नहीं आई हुई है, जैसे आप घूम कर देखोगे तो आपको मेरे यहाँ पर इस समय कोई भी fungus नहीं है, जितनी भी हैं ये सब क्योर हो चुकी हैं, ये पिछले साल की हैं। वे लोग उसी fungus को हमारी स्लाइड से मिलाएं और ये पहचान करें कि ये कौन सी fungus है और उसी fungus की जो हमने दवाई बताई है उनमें से किसी एक का प्रयोग करें। जब आप उस दवाई का प्रयोग करते हैं और आपकी बीमारी बहुत ज़्यादा है तो ये ज़रूरी नहीं है कि उसका पूर्णतः निदान एक ही स्प्रे में हो जाए।
उसके लिए आपको क्या करना है कि जब दूसरा स्प्रे करेंगे तो उस समय उस फंगिसाइड को बदल दीजिए और उस ग्रुप का दूसरा फंगिसाइड ले लीजिए। उससे क्या होगा कि किसी भी fungus की किसी एक दवाई के प्रति उसकी प्रतिरोधक क्षमता नहीं बढ़ेगी और वो पूरी की तरह अधिक से अधिक काम करेगी। मान लीजिए आपके यहाँ पर आपने डिटेक्ट की है कि मेरे यहाँ Fusarium fungus है, तो आप थायोफिनाइट मिथाइल का स्प्रे कीजिए और अगर ये लगता है कि पाँच से दस परसेंट रह गई तो अगली बार थायोफिनाइट मिथाइल की जगह कार्बनडिज प्लस मैनकोजब का स्प्रे कर लीजिए। इस तरह से आप दवाई को बदलकर स्प्रे। जो दूसरा बिंदु है वह यह है कि आप इतने निपुण नहीं हैं कि अपने पौधों में कौन सी fungus है इसकी जांच कर सकें। तो जो हमने दवाई तीनों ग्रुप में बताई है उनको लिख लीजिए और उनका एक शेड्यूल बनाइए। पहले ग्रुप में से कोई भी एक दवाई लीजिए, उसका स्प्रे करिए और उसके 15 या 20 दिन बाद आप दूसरे ग्रुप की एक दवाई लीजिए, उसका स्प्रे करिए और कुछ दिनों बाद, लगभग 15 से 20 दिन बाद आप तीसरे ग्रुप में से किसी एक दवाई का स्प्रे कीजिए। जब दूसरी साइकिल आएगी 15 से 20 दिन के बाद, तो जो पहले ग्रुप की जो दवाई थी उसकी बजाय उसमें से कोई दूसरी दवाई लीजिए। इसी प्रकार दूसरे ग्रुप की भी दवाई बदल दीजिए और तीसरे ग्रुप की भी दवाई बदल दीजिए। इस प्रकार अपना शेड्यूल बनाइए। इससे जितने भी fungus हैं या बैक्टीरिया हैं वो किसी एक दवाई के प्रति अपनी प्रतिरोधक क्षमता नहीं बढ़ा पाएंगे और आपको अधिक से अधिक लाभ मिलेगा। अभी तक कुछ किसान ये सोच रहे होंगे त्यागी जी ने सारा का सारा केमिकल बताया है। मेरी मजबूरी है, मैंने अभी तक बहुत ज़्यादा जैविक का प्रयोग नहीं किया है, लेकिन इन सभी fungus में दो बायो कंट्रोल एजेंट ऐसे हैं जो काफ़ी काम करते हैं, लेकिन उसमें आपको कुछ सावधानी बरतनी पड़ेगी। उनमें से एक है सुडोमोनास फ्लोरेसेंस और दूसरा है बेसिलस सबटिलिस। आप इन दोनों फंगिसाइड का समय-समय पर प्रयोग करिए। अगर आप पूर्णतः जैविक करते हैं तो शुरू-शुरू में आपको पहली एक दो स्प्रे एक हफ्ते के बाद में करनी पड़ेगी और धीरे-धीरे उसका समय बढ़ाते जाइए। जैसे पहले सुडोमोनास फ्लोरोसेंस का किया, उसके बाद बेसिलस सबटिलिस कर दीजिए, फिर सुडोमोनास कर दीजिए, फिर बेसिलस सबटिलिस कर दीजिए। इसमें एक सावधानी बरतनी है, जब टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस से ऊपर होता है तब इनका स्प्रे नहीं करना चाहिए।
तब इनका स्प्रे नहीं करना चाहिए। इनका स्प्रे हमेशा शाम के समय जब आपका टेम्परेचर 35 डिग्री तक आ जाए तब करना ज़्यादा उचित होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी में ये कॉलोनी नहीं बना पाते हैं। अंत में तीन बातें और कहना चाहूँगा। पहली बात, ये ज़रूरी नहीं है कि जो fungus हमारे यहाँ पर मिली है वही fungus आपके यहाँ भी मिले। अगर आपको ये जानना है कि मेरे यहाँ कौन सी fungus है, इसके बारे में आप तुषार भाई पटेल से इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। उनसे बात करिए, जिस प्रकार वो कहते हैं सैंपल लीजिए, आप उनके यहाँ टेस्ट भी करा सकते हैं और ये पता कर सकते हैं कि मेरे यहाँ कौन सी fungus है। हो सकता है आपके यहाँ एक या दो ही fungus हों और आपकी दवाइयाँ भी कम लगे। दूसरा, ये जो प्रयोग हमने किया है ये Kirpal sagar, मेघधनुष बायो फर्टिलाइजर और Amazing Kisan का संयुक्त प्रयास है किसानों के हित के लिए। जो हमने किया है वो हम आपको बता रहे हैं, आप इसे प्रयोग करें या न करें। अगर आप प्रयोग करते हैं तो ये आपका विवेक होगा और एकदम से किसी के बताए हुए प्रयोग को पूरा का पूरा नहीं करना चाहिए। अगर आप इन परिणामों का प्रयोग करना चाहते हैं तो अपने बाग के कुछ हिस्से में करिए और ये देखिए कि इनसे क्या अंतर पड़ता है। अगर इसमें कोई हानि होती है आपकी तो उसके लिए न तो Kirpal sagar जिम्मेदार होगा, न Amazing Kisan होगा और न ही तुषार भाई पटेल होंगे। तीसरा और अंतिम बिंदु, एक केमिकल कंपोजिशन की दवाई एक से अधिक कंपनी बताती है। ये आपका विवेक है कि आप कौन सी दवाई प्रयोग करते हैं। For example, azoxystrobin plus difenoconazole, इसका कॉम्बिनेशन जैसे सिजेंटा की बहुत मशहूर दवाई है एमी स्टार टॉप के नाम से आता है, लेकिन मैं उसका प्रयोग कभी नहीं करता चूँकि ये बहुत महंगी दवाई है। मैं एक यहाँ पंजाब में साईराम कर इंडस्ट्री है, उसकी दवाई आती है एजोटोप, जिसमें सेम केमिकल है, मैं उसका प्रयोग करता हूँ। उसकी कीमत भी इससे काफ़ी कम है और इसके परिणाम उतने ही अच्छे हैं जितने के एमी स्टार टॉप। ये जो मैंने स्क्रिप्ट लिखी है इस वीडियो के लिए, इसे मैंने तीन लैंग्वेज में लिखा है। एक है हिंदी, उसके साथ है पंजाबी और तीसरी है इंग्लिश। इस स्क्रिप्ट का एक पीडीएफ जो हमारी स्लाइड्स हैं और जो हमारे fungus की पिक्चर है उनके साथ में आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है। इसे डाउनलोड करिए, अपने पास रखिए और स्वयं भी कुछ प्रयोग करिए और हमें भी बताइए, जिससे कि दूसरे किसानों को भी फ़ायदा हो। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।